हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल मार्केटिंग एक्सपर्ट में स्वागत है। तो आज हम जो अपना ना marketing management by Philip kotler का जो सेकंड चैप्टर है उसका हम ग्रोथ की हम कैसे ना अपने ना जो पर्टिकुलर हमारा जो प्रॉफिट या जो हमारा सेल्स गोल है वो वहाँ तक कैसे अलग अलग ग्रोथ करके पहुँच सकते हैं। तो जो हमने फर्स्ट पढ़ा था वो हमने इंटेंसिव ग्रोथ पढ़ लिया था। अगर आपने उस उस पर्टिकुलर टॉपिक को नहीं देखा है तो आप मेरे पीछे वाले इससे पहले वाले वीडियो पे जाके उसको चेक कर सकते हो। आज हम इसका सेकंड पढ़ने वाले हैं इंटीग्रेटिव ग्रोथ की जो पर्टिकुलर बिजनेस अपने ना गोल तक, सेल्स गोल तक कैसे पहुँच सकता है through the help by the help of integrative growth. ठीक है, ये क्या होता है, स्टार्ट करते हैं पढ़ना। A business can increase sales and profit through backward, forward और horizont horizontal horizontal integration within its industry. कि जो पर्टिकुलर बिजनेस है वो अपने सेल्स एंड प्रॉफिट्स को इंक्रीज कर सकता है या तो बैकवर्ड, फॉरवर्ड और हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेशन के थ्रू विद इन इट्स इंडस्ट्री, अपनी इंडस्ट्री के अंदर। ठीक है, जैसे हम एग्जांपल लेते हैं, जैसे Merck form joint ventures as far back as 1999 with Johnson and Johnson to sell over the counter pharmaceuticals and 1991 with DuPont to expand basic research. इसमें क्या बोलना चाहते हैं कि जो ये मर, मर्स, ये जो मर्क का ये जो कंपनी पर्टिकुलर जॉइंट वेंचर है, उन्होंने मतलब जो मर्क कंपनी ने जॉइंट वेंचर फॉर्म करा था 1989 के अंदर, किसके साथ, जॉनसन एंड जॉनसन के साथ में, ताकि वो अपने ना जो फार्मास्यूटिकल्स है, जो प्रोडक्ट्स है उनको भी बेच सकें। और इस मर्क ने 1991 में ड्यूपॉन्ट कंपनी के साथ भी है ना जॉइंट वेंचर फॉर्म किया था ताकि वो अपने है ना जो बेसिक रिसर्च है उसको एक्सपेंड कर सके। तो इसमें क्या हो रहा है वो वो मतलब कि जो फॉर्म कर रही है किसका पार्ट आ जाता है, इंटीग्रेटिव ग्रोथ का पार्ट आ जाता है। ठीक है, जैसे in in 1997 Merck and Rhone Poulenc S A now Sanofi Aventis S A combined their animal health and poultry genetics business to form Merial Limited, a fully integrated animal health company. Finally, Merck acquired uh, uh, Schering Plough in 2009. बहुत अजीब अजीब नाम नाम से इन कंपनीज़ के, ठीक है। सो आप देख लेना अगर मैंने कोई गलती से कोई गलत प्रोनाउंस किया तो। तो इसमें जो आखिर में बोलना चाहते हैं, मतलब आखिर में इन्होंने बोला, मतलब इसमें से मेन बात ये बोलना चाहते हैं कि जो ये मर्क कंपनी है उन्होंने अलग अलग कंपनी के साथ में जॉइंट वेंचर फॉर्म किया है, उनके साथ कंबाइन हुई है ताकि वो अपने ना प्रॉफिट एंड सेल्स को या अपने रिसर्च को या अपने बिजनेस को और ज़्यादा बढ़ा सकें। ठीक है, horizontal mergers and alliances don't allows all sorry don't always work out. कि जो हॉरिजॉन्टल मर्जर्स एंड अलायंसेज है वो हमेशा वर्कआउट नहीं करती है। जैसे कि इन्होंने एग्जांपल दिया है सीयर्स एंड के मार्ट का didn't solve either retailers problems, either retailers problem की जो ना कंपनी थी ये सेलर्स एंड के मार्ट ये एक साथ मर्ज हुए थे, लेकिन इन्होंने किसी भी पर्टिकुलर रिटेलर की कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करते, मतलब ये फेल फेल हॉरिजॉन्टल मर्जर्स थे। ठीक है, ये फेल हो गया था इनका मर्जिंग। ठीक है, आगे एग्जांपल दिया नेक्स्टेल कम्युनिकेशन Merged with Sprint in 2005 in what Bloomberg's Financial Analytics called one of the worst mergers of the past 10 years. और जो नेक्सटेल कम्युनिकेशन है और ये कंबाइन हुई थी स्प्रिंट के साथ में, ये पर्टिकुलर रिचार्जेस उस, उस पर्टिकुलर जैसे आइडिया वोडाफोन है, ये स्प्रिंट भी उसी टाइप की कंपनी है। तो इन जो नेक्सटेल कम्युनिकेशन सब मिक्स मर्ज, मर्ज हुए थे, लेकिन ना जो फाइनेंशियल एनालिस्ट है वो मानते थे कि ना ये जो इनका जो मर्जिंग है वो वर्स्ट मर्जर था अब तक का पास्ट टेन ईयर्स को मिला के देखे तो, in part due to their incompatible networks, कि उनके जो नेटवर्क्स थे वो भी इनकम्पेटेबल थे एक, एक दूसरे के हिसाब से, तो इसकी वजह से भी वो ना उनका जो मर्ज है वो अच्छे से सक्सेस नहीं हो पाया था। Consider the challenges faced by the United and Continental in their merger. ये यूनाइटेड एंड कॉन्टिनेंटल दोनों ना एयरलाइन कंपनी है, दोनों ने मर्जिंग किया था तो लेकिन ये सक्सेसफुल ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहते हैं। तो वो देखते हैं क्यों। जो airline mergers are notoriously tricky, laden with regulations and a host of potential conflicting consideration about safety, cost, style, reliability, convenience, speed and comfort. कि जो एयरलाइंस है वो जो मर्ज करती है और मतलब नोटोरियसली ट्रिकी होती है, और जो मतलब कि लेडन वो बहुत ज़्यादा regulations and host of potential conflicting considerations about safety, cost, style, reliability, convenience, speed and comfort, ये सब मतलब देखना पड़ता है अगर आपको एयरलाइन में मर्ज, मतलब कि बहुत ज़्यादा ट्रिकी भी होता है एयरलाइन मर्जिंग, मतलब इतना आसान भी नहीं होता है। United merger with Continental made sense strategically and financially, but logist-, logistical problems seemed endless because the two airlines ran their business in very different ways, from boarding procedures to the way they brought planes into the gate. जो इसमें बोलना चाहता है कि जो यूनाइटेड मर्जर और कॉन्टिनेंटल दोनों कंपनी थे एयरलाइन, उन्होंने ना ये मतलब कि कॉमन ये सेंस मेड करता था कि उन्होंने स्ट्रेटेजिकली एंड फाइनेंशियली अच्छे से उन्होंने दिमाग लगाया था और सक्सेसफुल भी होते हुए थे। लेकिन जो लॉजिस्टिकल प्रॉब्लम्स थी वो दोनों में एंडलेस थी, क्योंकि जो ना यूनाइटेड थी उनका लॉजिस्टिकल प्रोसेस अलग था और जो कॉन्टिनेंटल कंपनी थी एयरलाइन उनका लॉजिस्टिकल प्रोसेस पूरा के पूरा अलग था। कि जहाँ से मतलब कि जो एग्जांपल ले तो जो बोर्डिंग प्रोसीजर्स था कि ना, और boarding procedure to the way they brought planes into the gate, ये, ये, ये तक मतलब कि ना उनका अलग था। तो मतलब कि दोनों के दोनों इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट तो होना ही था, क्योंकि इनका मेन जो लॉजिस्टिकल था वही दोनों का प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा था। जो इवन जो कॉफ़ी है वो तो वो भी थोड़ा नहीं इश्यू था, क्योंकि जो यूनाइटेड जो एयरलाइन है वो सर्व करती थी किसके साथ में मिलके, वो स्टारबक के साथ में, लेकिन जो कॉन्टिनेंटल थी वो सर्व करती थी फ्रेश ब्रू कंपनी के साथ मिलके। तो ये इसमें भी कॉन्फ्लिक्ट हो गया क्योंकि दोनों अलग-अलग कंपनीज के साथ में मिलके कॉफ़ी सर्व करते थे। After extensive research a suitable compromise was identified, a lighter fresh blend called Journeys, but customers were unimpressed until the company discovered the two airlines had different Brew baskets and United's was actually leaking water diluting the coffee. New pillow packs were commissioned to solve the problem. इसमें क्या बोलना चाहते हैं कि जो ना बाद में इन्होंने ना सॉल्व भी करा इस प्रॉब्लम को, लेकिन बाद में जो ना जो पर्टिकुलर दोनों एयरलाइंस हैं वो समझ में आ गया था कि दोनों का ब्रू बास्केट अलग अलग, दोनों के कस्टमर सेगमेंट सब कुछ ही अलग है, तो उनको मर्जिंग होना ही मतलब कि गलत है, गलत है, क्योंकि उसमें आगे बोला कि जो यूनाइटेड कंपनी है उनके जो leaking water and diluting the वो मतलब बोलना चाहते हैं इनकी जो कॉफ़ी थी वो उसमें ना वाटर कम था और जो कॉफ़ी थी उसका डाइल्यूट मतलब कॉफ़ी ज़्यादा होती थी। तो मतलब इन्होंने कहा कि कैसे दोनों डिफरेंट हुआ करते थे, दोनों के दोनों की मतलब लॉजिस्टिकल प्रोसेस दोनों के दोनों डिफरेंट थे और फिर भी यूनाइट हुए तो मर्ज हुए, इसी की वजह मतलब कि और यूनाइट तो मर्ज तो हो गए, लेकिन इनके जो लॉजिस्टिकल प्रॉब्लम्स थे वो एंडलेस थे, बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे क्योंकि दोनों का प्रोसेस ही सब कुछ अलग अलग था। तो इसीलिए इसको, इसको भी हम फेल्ड मर्जर्स में मान नाम लिखते हैं इसको भी, ठीक है। Media companies on the other hand have long reaped the benefits of integrative growth. Consider how NBC Universal leveraged one of its properties. इसमें क्या बोलना चाहता है कि जो मीडिया कंपनीज उन्होंने बहुत अच्छे से इसको इंटीग्रेटिव ग्रोथ को अपनाया है। एग्जांपल इसमें दिया है एनबीसी यूनिवर्सल का दिया है, इसको देखते हैं उन्होंने क्या किया है। Following 2006 Curious George movie release through Universal Pictures, Curious George the TV show was released on PBS Kids as a joint production by Universal Studios Family Production, Imagine Entertainment and WGBH Boston. इसमें क्या बोला जाता है कि अलग-अलग उन्होंने कंपनीज के नाम लिए हैं कि जो यूनिवर्सल जो पिक्चर है उन्होंने क्रिकेट के साथ में मर्ज करके अपने अपने जो अलग-अलग प्रोग्राम्स हैं उनको लेके आए थे, ठीक है। तो और आगे Universal Studio Hollywood currently has an Adventures of Curious George ride where kids can soak up the thrills of a 500 gallon water dump and unleash thousands of flying bomb balls, ठीक है। उन्होंने बस एग्जांपल दिया कि कैसे उन्होंने मतलब मर्ज करके उन्होंने क्या क्या अलग अलग डिफरेंट टाइप्स ऑफ, जैसे कि उन्होंने इसमें बोला adventure of Curious George ride उन्होंने रखा है, तो अलग अलग उन्होंने क्या क्या किया यूनिवर्सल पिक्चर्स ने, कैसे अलग अलग कंपनी के साथ मर्ज करके उन्होंने अलग अलग क्या किया वो इसमें बताया गया, ठीक है। और ये सक्सेसफुल भी मर्जर्स थे, ठीक है। यूनिवर्सल जो है जो जितने भी मर्ज किए वो सक्सेसफुल ही थे, ठीक है। How might Cyanview achieve integrated growth, और जो ऊपर हम एग्जांपल हमने, हमने क्या बोला था, अजम्पशन लिया था कि साइन व्यू कंपनी जो कि टेप कैसेट्स बनाती है उसको हम आखिर में लेते हुए हम समझेंगे कि वो के, अब कैसे अपने आप को सेल्स तक अपनी पर्टिकुलर प्रॉफिट तक पहुँच सकती है, ठीक है। तो अब जो साइन व्यू क्या कर सकती है, the company might acquire one or more of its suppliers, कि एक या दो सप्लायर्स या इससे भी ज़्यादा सप्लायर्स को वो एक्वायर कर सकती है, such as plastic material producers to gain more control और generate more profit through backward integration. जैसे कि प्लास्टिक जो उनकी सीडी जो भी कैसेट है उसके लिए जो प्लास्टिक मटेरियल जो बनाते थे उनको वो एक्वायर कर सकती है, इससे क्या हुआ बैक, जो बैकवर्ड इंटीग्रेशन होगा इससे, और जो क्या करेगी उनका जो पर्टिकुलर प्रॉफिट है उसको खुद लेके, खुद गेन करके अपने पर्टिकुलर सेल्स तक पहुँच सकती है। ये वो क्या कर सकते हैं, it may might acquire some wholesalers और retailers specially if they are highly profitable in forward integration. और फॉरवर्ड इंटीग्रेशन में क्या कर सकती है कि कुछ होलसेलर्स एंड रिटेलर्स को एक्वायर कर सकती है। Finally Sinview might acquire one or more competitors provided the government does not bear this horizontal integration. ये वो क्या कर सकती है कि कुछ कॉम्पिटिटर्स को एक्वायर कर सकती है, लेकिन ये ध्यान रखना कि जो गवर्नमेंट है वो इसमें अपनी टांग ना अड़ाए या कुछ गवर्नमेंट रेगुलेशन को फॉलो करते हुए। However these new sources may still not deliver the desired sales volume. In this case the company must consider diversification. मतलब कि अगर कंपनी का ये सब दोनों कंपनी इंटेंसिव और इंटीग्रेटिव ग्रोथ करने के बाद में भी अगर कंपनी अपने डिजायर्ड सेल्स तक नहीं पहुंच रही तो थर्ड आता है डाइवर्सिफिकेशन, जो कि हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे।